तो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, इसमें ना आपको पता लगेगा कि आपको जो अकाउंट है वो फ्रीज़ कैसे होता है। मतलब आप अपने अकाउंट पे ऐसा क्या करते हो ताकि आपका जो अकाउंट है फ्रीज़ हो जाता है। कुछ एक्टिविटी वगैरह कुछ भी करते होंगे तो आपका अकाउंट फ्रीज़ कैसे होता है, फ्रीज़ होता क्या है, unfreeze करना कैसे है। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कि ये आईडी फ्रीज़ होती क्या है या फिर ये फ्रीज है, ये आखिर चीज़ क्या है। देखो आप जो मेरे को कहते रहते हो ना कि भाई हमारी आईडी पे पहले बहुत ज़्यादा व्यूज़ आता था, बट अब हमारी आईडी पे बिल्कुल लो व्यूज़ आता है, डिक्रीज़ हो चुका है। तो मैं आपको बता दूं कि ऐसी जो आईडी होती है वो फ्रीज़ नहीं होती, आपकी आईडी unfreeze ही है, ठीक है। तो टेंशन मत लिया करो। देखो आपकी आईडी पे ना काफ़ी सारी रील है, ठीक है, आपने काफ़ी सारी रील अपलोड कर रखी है, ओके। और वहाँ पे ना कुछ रील आपकी ऐसी भी है जिन पे काफ़ी अच्छे व्यूज़ है, लाइक चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार या फिर दस हज़ार तक इजीली व्यूज़ है। मेरा कहने का मतलब ये है कि आपकी आईडी पे ना अदर बंदों से रेस्पॉन्स आ रहा है, लाइक भी आ रहा है और रीच भी आ रही है, ठीक है। तो भाई आप फिर कैसे बोल सकते हो कि भाई हमारा जो अकाउंट है, आईडी है, वो फ्रीज़ हो चुकी है? भाई फ्रीज़ नहीं है, आपकी जो आईडी है वो unfreeze ही है, ठीक है। तो आप अच्छे से सुन लो, अब मत कहना कि हमारी आईडी पे पहले व्यूज़ आता था और अब व्यूज़ नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर आपकी आईडी पे ऐसा केस है कि भाई आपने बहुत सारी रील अपलोड कर रखी है और नॉर्मली आप रील अपलोड करते जा रहे हो, बट आपकी आईडी पे ना या फिर आपकी रील पे एक भी अदर बंदे का रेस्पॉन्स नहीं आ रहा है, एक भी अदर बंदे का व्यूज़ नहीं आ रहा है, आप अपने अकाउंट का जो रीच है उसको जाके चेक कर रहे हो तो वहाँ पे जो नॉन फॉलोअर वाला बॉक्स होता है ना, तो वहाँ पे बिल्कुल जीरो पीपल लिखा हुआ आ रहा है या फिर वहाँ पे एक या दो पीपल लिखा हुआ आ रहा है, मतलब ज़्यादा नॉन फॉलोअर अदर बंदे वहाँ पे आ ही नहीं रहे, तो भाई आप बोल सकते हो कि भाई आपका जो अकाउंट है वो फ्रीज़ हो चुका है, ओके। बट अगर आपकी रील पे पहले व्यूज़ अच्छे थे और अब नहीं आ रहे हैं तो भाई आपका अकाउंट फ्रीज़ नहीं है, ओके, वो unfreeze ही है। अब बात करते हैं दोस्तों कि आपका जो अकाउंट है वो फ्रीज़ होता कैसे है, आखिर उसकी वजह क्या हो सकती है। देखो यहाँ पे ना वजह तो बहुत सारी होती हैं, अब सारी वजह तो आपको नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, बट यहाँ पे ना कुछ मेन वजह बता रहा हूँ जो कि आप अक्सर अपने अकाउंट पर कर देते हो, जिसकी वजह से आपका जो अकाउंट है वो फ्रीज़ हो जाता है। देखो इसमें सबसे पहली वजह तो यह है कि आप ना अपने अकाउंट पर काफ़ी सारे टॉपिक से रिलेटेड ना रील अपलोड कर लेते हो। अब काफ़ी सारे टॉपिक से रिलेटेड मतलब ये है कि आपने ना दो रील तो फूड की अपलोड कर दी और फिर उसके बाद में दो रील स्पोर्ट्स की अपलोड करी, फिर उसके बाद में दो रील लिपसिंग की कर दी, फिर दो रील आप कहीं और से उठा के ले आए वो अपलोड कर दी। तो ऐसे ना आपका जो टॉपिक है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। तो आपने जो अपने टॉपिक को चेंज करो तो वो आपको नहीं करना है। आप टॉपिक चेंज कर दो ना तो instagram का जो एल्गोरिथम है उसको ये समझ नहीं आता कि भाई आपका जो अकाउंट है, आपकी जो रील है वो किन टॉपिक से रिलेटेड है। अगर आप किसी एक टॉपिक को लेके चलोगे ना तो एल्गोरिथम जो है उसको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि भाई हाँ आप इस टॉपिक पे काम कर रहे हो और इसी से रिलेटेड आप अपनी रील अपलोड कर रहे हो, ठीक है। अगर आपका टॉपिक फूड है तो केवल फूड को ही लेके चलो, आपका टॉपिक कॉमेडी है तो कॉमेडी को लेके चलो, आपका टॉपिक लव शायरी है तो भाई आप लव शायरी को ही लेके चलो, ठीक है।
आप वहाँ पे टॉपिक चेंज मत करो। टॉपिक चेंज कर दोगे तो instagram का जो एल्गोरिथम है वो कंफ्यूज हो जाएगा, फिर आपका जो व्यूज़ है वो डाउन हो जाएगा। इसलिए कह रहा हूँ कि किसी एक टॉपिक को पकड़ लो और उसी टॉपिक पे चलते रहो। देखो कुछ दिन आपका व्यूज़ कम आएगा, बट कुछ दिन बाद ना जब आपको थोड़ा टाइम हो जाएगा उस टॉपिक पे चलते चलते, तो instagram का एल्गोरिथम समझ जाएगा कि भाई आप उस टॉपिक पे काम कर रहे हो, और फिर कुछ दिनों बाद में वो आपकी जो रील है उसका इंप्रेशन अदर लोगों तक भेजना शुरू कर देगा और आपको जो व्यूज़ है वो इंक्रीज़ हो जाएगा और आपका जो अकाउंट है वो भी बचा रहेगा, वो भी फ्रीज नहीं होगा, unfreeze ही रहेगा, ठीक है। सेकंड वजह ये भी हो सकती है दोस्तों कि आपकी जो फॉलोअर्स है ना, जितने भी आपके फॉलोअर है, तो उन फॉलोअर में आपके जो फेक फॉलोअर है वो अगर ज़्यादा है तो भी आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है, ठीक है। मैंने एक बार पहले भी कहा था कि फेक फॉलोअर को रिमूव कर दो, और अब फिर से कह रहा हूँ कि आपके फॉलोअर्स में अगर फेक फॉलोअर की संख्या ज़्यादा है, ठीक है, जो कि नेगेटिव एक्टिविटी होती है, आ, आप एक तरीके से कह सकते हो कि वो बंदे ना instagram पे है ही नहीं, ठीक है, तो आप ऐसे बंदों को रिमूव कर दो। अब आप यहाँ पे ये मत कहना कि हमारे फॉलोअर कम हो जाएंगे। देखो फॉलोअर कम नहीं होते यार, इससे ना आप ही का फ़ायदा है, ओके। और मैं भी आपको एक बात बता दूं कि मेरा जो अकाउंट है, मेरे अकाउंट में खुद निगेटिव एक्टिविटी है, यानी कि जो फेक फॉलोअर है वो काफ़ी हैं, तो मैं भी उनको डेली रिमूव करता हूँ, ठीक है। तो आप भी रिमूव कर लिया करो, इससे आपकी आईडी फ्रेश हो जाएगी, एक तरीके से कहूँ तो unfreeze हो जाएगी, ओके। तीसरी वजह ये भी हो सकती है दोस्तों कि आप ना अपनी आईडी पे कहीं से फेक फॉलोअर इंक्रीज़ कर रहे हो, या फिर आपने अपनी आईडी को किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में लॉगिन कर रखा है, ठीक है, या फिर आपने किसी को पैसे देकर अपने अकाउंट पे फॉलोअर इंक्रीज़ कराए हैं, ठीक है, या फिर कहीं से फेक व्यूज़ बढ़वाए हैं, फेक लाइक बढ़वाई है, ठीक है, तो वो चीज़ भी ना आपके अकाउंट को फ्रीज़ कर देती है। तो अगर ऐसा आपके साथ कुछ केस है, आपने अपनी आईडी के साथ ऐसा कुछ केस कर रखा है, तो भाई आपकी आईडी यहाँ पे 100% फ्रीज़ हो जाएगी, ओके। अब बात करते हैं दोस्तों कि आपको अपना अकाउंट unfreeze कैसे करना है। मान लीजिए आपने कोई केस कर रखा है अपनी आईडी के साथ, तो आप उसको रिलीज़ कैसे कर सकते हो। देखो भाई, जैसे कि मैंने बताया था कि अगर आपने मिक्स टॉपिक डाल रखे हैं, रील में आपने मिक्स टॉपिक डाल रखे हैं, तो भाई आप ना अपनी उन रील्स में ऐसी रील को डिलीट कर दो जिस पे कि बहुत कम व्यूज़ है, बहुत कम लाइक है, उसकी रीच ना बहुत कम गई है, अदर बंदे से कोई इंप्रेशन नहीं आ रहा, ठीक है, तो ऐसी रील को डिलीट कर दो, फिर चाहे वो कितनी भी हो, ठीक है, तो ऐसी रील को डिलीट कर दो। फिर उसके बाद में जो आपके फॉलोअर्स है, अपने फॉलोअर्स में से फेक फॉलोअर को रिमूव कर दो, चुन चुन के रिमूव करना, ओके, और सबको रिमूव कर देना, ठीक है, जो आपके फॉलोअर एक्टिव है केवल उनको रखना, ओके। फिर इसके बाद में आपको ना यहाँ पे जो आपका पासवर्ड है तो उसको चेंज कर देना है, ठीक है। फिर ये सब काम करने के बाद में आपको जो अपना अकाउंट है उसको पर्सनल में चेंज कर लेना है। आपका अकाउंट प्रोफेशनल में था तो आपको अपना अकाउंट जो है वो पर्सनल में चेंज कर लेना है। फिर चेंज करने के बाद में आपको यहाँ पे 48 घंटे का वेट करना है। 48 घंटे वेट करने के बाद में दोस्तों, और एक बात ध्यान रखना, 48 घंटे के बीच में कोई भी पोस्ट अपलोड मत करना, कोई भी रील अपलोड मत करना, ठीक है, स्टोरी भी मत लगाना, ठीक है। instagram वैसे ही बस देख सकते हो, मतलब बातचीत करो किसी से भी, बट उस पर एक्टिविटी मत करना, ओके।
फिर 48 घंटे रुकने के बाद में आपको 48 घंटे हो जाएंगे तो नॉर्मली यहाँ पे ना सबसे पहले तो आपको अपना अकाउंट प्रोफेशनल करना है। फिर प्रोफेशनल करने के बाद में आपको अपनी डीपी चेंज कर लेनी है। फिर उसके बाद में ना आपको अपना पासवर्ड भी चेंज कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में फिर से आपको 24 घंटे रुकना है और 24 घंटे बाद आपको अपनी रील अपलोड करनी है। कोई भी रील अपलोड करो, बस ये ध्यान रखना कि वो फेक नहीं होनी चाहिए, मतलब किसी कहीं से उठा के मत लाना, ओके। और भाई एक बात और ध्यान रखना कि यहाँ पे ना जो आपका टॉपिक है या फिर जो इस टॉपिक से भी रील अपलोड करोगे तो उस टॉपिक को लेके चलना, ठीक है। ये नहीं कि भाई आपने फिर से मिक्स कर दिया, टॉपिक मिक्स मत करना, मैं आपको फिर से कह रहा हूँ एक ही टॉपिक लेके चलना, ठीक है। आपकी जो आईडी है वो unfreeze हो जाएगी, ओके।